दोस्तों, NewsClick की इस खास पेशकश में हम बिल्कुल अलग ढंग के विषय पर बात करेंगे। दिल्ली जिस योजना के तहत जलाई गई, उसका सबसे ज्यादा कहर औरतों पे बरपा हुआ। नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ देश भर में बड़े पैमाने पर औरतें बैठी, उनके खिलाफ जिस तरह का जहर उगला गया, यह हम सब ने देखा। लगातार उन्हें इस देश के खिलाफ साजिश करने वाली औरतों के तौर पर पेश करने की पूरी की पूरी राजनीति चली। हमने ये भी देखा कि किस तरह से आज़ादी का उनका नारा एक विलन के तौर पर पेश किया गया। यहाँ पर आपसे जिस समय हम ये बात कर रहे हैं, ये तमाम औरतें अपने अपने बयान दर्ज कराने के लिए आतुर हैं। वे बताना चाहती हैं कि जब दिल्ली में आगजनी हो रही थी, लूटपाट हो रही थी, औरतों पर पुरुषों पर हमला हो रहा था, कुछ बस्तियां जलाई जा रही थीं, उस समय सबसे बड़ा औजार, सबसे बड़ी गाली, चाहे वो पुलिस वाले दे रहे हों या जो पूरे के पूरी भीड़ आई हुई थी, हिंसक ऑर्गेनाइज्ड भीड़, वे दे रही थी। वे उनसे कह रही थी, तुम्हें आज़ादी चाहिए ना, ये लो आज़ादी। ये आज़ादी शब्द इन औरतों के खिलाफ एक औजार के तौर पर उतारा गया। दिल्ली की जिन बस्तियों में आगजनी जली, जहां पर अभी भी धुआं उठ रहा है, वहां पर तमाम औरतें अपने दर्द को जिस शब्दों में बयां कर रही हैं, पूरा का पूरा वैसा आपके साथ शेयर करना बहुत मुश्किल है इस समय। लेकिन कुछ तस्वीरें, कुछ छोटे वीडियोस हम आप तक जरूर पहुंचाना चाहते हैं, क्योंकि जो इस दौरान हुआ उस पे चर्चा मौतों पे ज्यादा हुई, हिंसा पे ज्यादा हुई। उसमें चर्चा उन औरतों के बारे में बहुत कम हुआ जो धरने पे बैठी थीं, जिन पे अचानक रातों रात पुलिस आती है, हमला करती है, पुलिस के आगे या पुलिस के पीछे हिंसक भीड़ खड़ी होती है। सबसे पहले मुस्तफाबाद की वसीमा से मिलिए। वसीमा खुद बताती हैं कि किस तरह से वह एक महीने से भी अधिक समय तक रोज प्रदर्शन में जा रही थीं। जिस समय इस प्रदर्शन पर हमला हुआ उस समय वे वहीं थीं। किस तरह से जो हिंसक भीड़ थी वह मारने पर उतारू थी, औरतों की इज्जत लेने पर उतारू थी। ये बहुत दबे स्वरों में औरतें बोल रही हैं। वसीमा को पत्थर लगा, वसीमा को पुलिस की लाठी पड़ी और तब से लेकर आज तक आपको खुद दिखाई देगा कि वसीमा की दोनों आंखों के बगल में खून उतरा हुआ है। उन्हें दिखाई बहुत कम दे रहा है। उनको जो पुलिस की लाठी पड़ी, जो गुम चोटें उन्हें मिली, उसकी वजह से उनके लिए चल पाना, घरेलू कामकाज कर पाना बहुत मुश्किल हो गया है। बहुत मुश्किल से वसीमा हमसे कैमरे के रूबरू बात करने को तैयार हुई।
नाम क्या है?
वसीमा।
वसीमा जी, कहाँ रहती हैं आप? और
मैं बाईस में रहती हूँ।
बाईस में रहती हैं।
जी।
जो प्रोटेस्ट चल रहा था उसमें आप जा रही थी?
जी, वहाँ पर चांद बाग में।
जी।
वहाँ पर गई थी जिस जिस रोज़ पथराव हुआ था।
जी।
मेरे सामने हुआ था सब कुछ, क्योंकि मैं वहीं मौजूद थी। लेडीज़ थी सब, काफ़ी थी, तो अच्छे खासे थी, मतलब जो पुलिस वाले काफ़ी खड़े थे, वो अंदर को कर रहे थे लेडीज़ को।
हम्म, हम्म।
लेडीज़ इतनी थी बहुत ज़्यादा, तो उन्होंने अचानक में इन्होंने लाठी चार्ज कर दी, अंदर को भगा रहे थे औरतों को मार मार के, इतना मार रहे थे, ऐसा लग रहा था जैसे पहले से तैयारी से तैयारी से खड़े हैं ये पुलिस वाले। इतना मारा था, मतलब जो चीज़ मतलब पहले उनका हाथ में डंडी थी ना, वही मार रहे थे, वही बजा रहे थे। जो फिर पता नहीं कहाँ से और लड़के आ गए, हेलमेट लग रहे थे, इतने सारे लड़के आ गए थे, बहुत सारे। उन्होंने तो पथराव करा, पुलिस वालों ने भी पथराव करा मिलकर। तो जहाँ पर लेडीज़ बैठी थी ना, वहाँ पर तखत था, तो हम तो आठ दस लेडीज़ वहाँ तुपक गए थे डर की वजह से। आंसू गैस इस कदर फेंकी जा रही थी कि बहुत ज़्यादा। हमारे पास भी आई, हमसे सांस न लिया गया, हम निकल के भगे। जब हम भागे ना निकल कर तो एक डंडा आके लगा मेरे यहाँ पर खभे पर, बहुत ही तेज़। फिर मैं उठ के और भागी तो मेरे एक पत्थर यहाँ लगा था आकर, उसकी वजह से मेरी आंखों में बहुत दिक्कत हो रही है।
ये दोनों तरफ आपके लाल हो रहे हैं, ये उसी की वजह से?
ये उसकी वजह से यहाँ ये हिस्सा फट गया था, इधर पत्थर लगा था ना, तो यहाँ पर खून उतर आया दोनों आंखों में। उसकी वजह से मुझे इतनी तकलीफ़ हो रही है, आंखों में दर्द हो रहा कि ऐसा लग रहा जैसे धुंधलापन भी आने लगा मेरी आंखों में। इसकी वजह से बहुत परेशानी होने लगी है मुझे, बहुत ज़्यादा। ये नहीं देख रहे थे मारते समय टाइम कि ले कहाँ किसके क्या लगेगा, मतलब इन्हें इतनी नहीं लग रहा था कि लेडीज़ हैं कि लेडीज़ों पे क्यों मारें। इतना पथराव करा था पुलिस वालों ने, इतना करा था पथराव भी, जो हाथ में लग रहा था वो ही मार रहे थे।
हमें मुस्तफ़ाबाद में भी तमाम औरतें ऐसी मिली जिन्होंने बहुत डिटेल में उन चीज़ों के ब्यौरे दिए कि जब पुलिस और हिंसक भीड़ खौफनाक ढंग से उन पर उतरी, हमला बोला उन्होंने, तब किस तरह से तमाम औरतें भागी, आप खुद सुनेंगे उनके बयान। लेकिन यहाँ पर चाहे वो मुस्तफ़ाबाद हो, शिव विहार हो, चांदबाग हो, हर जगह एक ही ढंग की कहानी आपको सुनने को मिलेगी कि पुलिस के साथ मारने वाले, असॉल्ट करने वाले लोग आए थे। मुस्तफ़ाबाद में ये औरतें बहुत दिलेरी से बताती हैं कि जिस समय हिंसक भीड़ ने हमला बोला, उस समय किस तरह से औरतें अपनी जान बचाकर भागीं, किस तरह से कपड़े फाड़ने पर उतारू थी पुलिस, किस तरह से मॉलेस्टेशन करने पर उतारू थी वह हिंसक भीड़, किस तरह से लोगों के हाथ टूटे, लोगों को इतनी चोटें मिली, लेकिन वे तमाम औरतें, उनमें से अधिकांश इलाका छोड़कर बाहर जा चुकी हैं। और क्यों जा चुकी हैं ये भी वे बताने को तैयार हैं।
ऐसी सरकार कभी नहीं आई, कभी नहीं देखी।
मैम
इस सरकार ने तो हमें बर्बाद कर दिया। क्या निशाना मुसलमान ही है? आ जाओ, आज़ादी चाहती हो तुम, आज़ादी ले लो हमसे, आओ हम देंगे आज़ादी।
मैम
कितने गंदे गंदे लफ्जों से हमारी बेइज्जती की जा रही है।
मैम हमारे साथ ही वाला सब कुछ हुआ है। सब कुछ हमारे साथ ये हुआ है। ये बोला गया है हमसे कि प्रोटेस्ट करने जा प्रोटेस्ट में जाती थी तुम लोग हैं? अब तुम लोगों को बताएँगे हाजी वो केजरीवाल को जिताया है ना हाजी यूनुस को जिताया। अब क्यों नहीं आ रहा हाजी यूनुस? बुलाओ बहन के लोड़े को हाजी यूनुस को।
बुला लो ना उसको, केजरीवाल को बुलाओ।
बुलाओ हमारे इतने गंदे गंदे शब्द हमारे लिए इस्तेमाल किए गए मैम।
यहीं पर चांद पार्क में जहां पर औरतें जो शिव विहार से आई हुई औरतें हैं, वे भी बताती हैं कि उनके ऊपर जब हमला हुआ वे किस तरह से मस्जिद गईं, मस्जिद उनके सामने शहीद हुई और उस समय तेजाब से उनके ऊपर कैसे हमला हुआ। वे डिटेल में बताती हैं कि तेजाब डालने वाले लोग कौन थे। उस माँ की कहानी सुनिए जो बताती हैं कि किस तरह से उनके पति के ऊपर और उनकी बेटी के ऊपर तेजाब डाल दिया गया। बेटी बच पाएगी नहीं बच पाएगी किसी को पता नहीं, लेकिन नफरत इतनी गहरी थी और उसके निशाने पे जिस तरह से औरतें थीं, कम से कम कुछ टेस्टिमनीज हमारे सामने उभर कर सामने आई हैं।
तो मैडम हम लोगों ने देखा तो कनम हम थोड़ा सा जब नीचे आ गए हमारी दुकान के पास तो हम लोगों ने थोड़ा सा ऐसे झाँका तो एकदम तेजाब आया। तेजाब आया हमारी लड़की के ऊपर और हमारे देवर रहते उनके भी ऊपर आया। मेरे पे चेहरे पे एक आधी छींट है।
तेजाब की?
जी जी एक आधी छींट है ना जो मेरे चेहरा पे, ये ये तेजाब की है।
हाँ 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 हाँ।
मेरे इनके ऊपर तो पूरा ही चेहरा जल गया, ऊपर से नीचे तक सारे कपड़े ऐसे हो गए जैसे कागज की तरह, और लड़की के पूरे चेहरे पे आया और देवर के पूरे पैर पे यहाँ से यहाँ तक आया मैडम। अब जो दो लोग तो अस्पताल में भर्ती है, लड़की और हमारे घर से जो है हस्बैंड हमारे जी।
आपकी लड़की भी? कितनी उम्र है लड़की की?
बीस साल।
बीस साल।
जी।
क्या नाम है?
अनम।
और आपके हस्बैंड का नाम क्या है?
मोहम्मद वकील।
आपका नाम क्या है?
मुमताज बेगम। तो मैडम बड़ी मुश्किल से हम घर से निकल के मदीना मस्जिद में घुसे। मदीना मस्जिद में कोई भी नहीं था। जब कोई नहीं था तो मैडम थोड़ा सा पेट पेट में खौफ लगा, डर लगा पेट में कि जब मस्जिद में कोई नहीं तो हम अकेले कैसे बचते हैं। तो हम मैडम ऊपर छत पे गए। जब मस्जिद शहीद हो रही थी तो उस टाइम हम वहीं पर थे।
ये थे वो थे।
हाँ, ये देवर हमारे ये भी थे हमारे साथ में। हम पांच, दो लड़के एक लड़की और हम दोनों मियाँ बीबी और ये और एक लड़का और था मोहल्ला का। तो हम छः सात जने वही मस्जिद में ही थे। हम सब लोगों को कॉल कर रहे हैं, हम सौ नंबर भी कॉल कर रहे हैं मैडम। सौ नंबर वालों ने किसी ने कॉल नहीं उठाई, उठाई हो तो ये कह दिए ये यूपी नंबर है।
इसी तरह से शिव विहार में जहां तकरीबन जितने मुसलमानों के घर हैं वे जला दिए गए, वहां हमें दो औरतें मिली जिनका घर बुरी तरह से जला दिया गया, एक दाना भी उस घर में बचा हुआ नहीं है। और उनकी आप बात सुनिए, वे किस तरह से बताती हैं कि शिव विहार में महिलाओं के साथ, लड़कियों के साथ सेक्सुअल असॉल्ट हुआ। इसे हम इंडिपेंडेंट रूप से प्रमाणित नहीं कर पाएंगे। अभी जो विक्टिम है वह संभवतः अस्पताल में है, लेकिन ये औरतें जिस तरह से बता रही हैं और इनकी बात बाकी जगहों पे जो लोग रह रहे हैं, जिन शिविरों में रह रहे हैं, उनसे बहुत मिलती जुलती है। वहां पर इन औरतों का कहना है कि सीधे-सीधे कम उम्र की बच्चियां जो बाहर छूट गई थीं या जो अपने पिता और मां के साथ थीं, जिन्हें बचाने के लिए एक बड़ा समूह नहीं था, उनके ऊपर हमला बोला गया। और चूंकि इन तमाम लोगों को पुलिस प्रशासन पर रत्ती भर भरोसा नहीं है, क्योंकि उस समय भी ये लोग उन्हें बचाने नहीं आए, लिहाजा अभी तक ये तमाम मामले ऑफिशियल ढंग से मॉलेस्टेशन या सेक्सुअल असॉल्ट के जो केसेस दर्ज होते हैं उस रूप में दर्ज नहीं हुए। लेकिन हमने बात की है उन डॉक्टरों से भी जो इन इलाकों में जा रहे हैं। उनका कहना है कि बड़े पैमाने पर महिलाओं को हिंसा का शिकार बनाया गया। और हम और आप जो जानते हैं, इस देश में जब दंगा होता है, जब सांप्रदायिक हिंसा होती है, जब टारगेटेड वायलेंस होती है, वहां पर बड़े पैमाने पर औरतों को निशाना बनाया जाता है और दिल्ली भी इससे अछूती नहीं रही है।
क्या पता, सब मिले हुए थे भाई।
सब पे
अब क्या पता, अब ये देखो यहाँ के हमारी किसी से दुश्मनी नहीं, मेरे बच्चे का इतना अच्छा व्यवहार था, ये क्या बताएं, ये मुल्लाओं के घर है, ये सारा दिया गया।
यहाँ तो इशारा दिया गया है ना कि मुल्लों के घर है, ये मुल्ले के घर है, मुल्लों के घर है, यही तो बता के जलाया गया है, इशारे दिए गए, सब कुछ हुआ है।
ये ऊपर जाके देखो आप, पूरा संदूक भरा बहू का बर्तन रखा था, वो सब तबाही हो गई है।
किसकी शादी होनी थी?
हमारे तो एक लड़के की एक लड़की की सब चीज़ जेवर सब ले आए थे, पैसा भी रखा था, खरीदारी कर रहे थे हम।
एक मेरी बहन की दो शादी इकतीस तारीख को उनकी बारात आती।
कब?
मैरिज होम भी बुक हो गया, इकतीस तारीख की थी
ये इकतीस।
हाँ कारड वारड सब छप गया हमारे सब।
ये, इकतीस मैरिज होम भी बुक हो गया। आपको सबूत मैं क्या क्या दिखाऊं जो मेरे दिल में आग लग रही है।
पाँच लाख रुपए घर में कैश रखा था, शादी की तैयारी के कपड़े थे, दहेज था, सोना जेवर था, सब
यही तो मैं कह रही थी तो हमारी भरपाई भी नहीं हो जितनी हमारे दो मंजिल बिल्कुल तबाह कर दी है।
पूरा घर करा ऊपर से जला के दो मंजिल क्या
ये लड़के का मेरे इतना खूबसूरत मकान था, देखो सीलिंग वाली छत थी ये, रसोई भी इतनी बढ़िया थी ये।
करा। ये देखना ये घर खत्म है, ये सब चूने से टूट रहा है।
ये देखो सब खत्म हो गया, झड़ा जा रहा है, सब कुछ नहीं बचा।
आज आप पहली बार आई हैं?
हाँ पहली बार आया जब
उस दिन से हम आ जाएंगे अपने घर में। जब चिनिया के देख देख के होक पड़ेंगे।
ये आई नहीं थी, कहती मैं देख नहीं पाऊंगी, इस मारे निकल ही नहीं रही थी। आज लेके आए हैं कभी, अब क्या करेंगी देख के सारा ऐसे।
ऊपर भी ऐसी जा बेटिया, ऊपर दिखा लो इनको जाके, कुछ नहीं बचा, कुछ नहीं बचा है, सब खत्म, अब कोई सुनवाई नहीं हो रही है
तो कुछ सुनवाई नहीं हो रही, कहीं से कोई मदद नहीं हो रही, क्या होगा? इतना आतंक मचा, कोई हमारी हेल्प के लिए नहीं आ रहा। लड़कियां चिल्लाती नहीं, घरों में बंद होके आग लग रही, आग लग रही, सर हमें बचाओ, सौ नंबर को फोन कर रहे हैं, पुलिस ने कोई मदद नहीं करी, कोई सुनवाई नहीं, उल्टी पुलिस गाली बक रही है फोनों पे, ले लो आज़ादी, मिल गई आज़ादी।
ना पुलिस कोई हेल्प कर रही है, वो भी नहीं आ रही, पुलिस भी तो नहीं आई, कोई भी नहीं आया।
ऐसा बोला?
हाँ
हाँ
किसको?
और फोनों पे पुलिस वालों ने कहा हमें ऊपर से ऑर्डर नहीं है, हम हेल्प नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते, कोई हमारी मदद।
कि ले लो आजादी।
कितनी लड़कियों की बेइज्जती कर दी, कपड़े फाड़ दिए, तेजाब से मुंह जला दिए लड़कियों के, जो बेचारी नहीं निकल
कहाँ पर?
यहीं पे बिहार में
पाई मस्जिद के, जो मस्जिद जो तोड़ी है पीछे, उन हाँ उन
पीछे।
और मुंह जला दी, इज्जत लूटी लड़कियों के कपड़े फाड़ेंगे मुर्गे वाले देख लिया शमशान के पास,
लड़कियों को तो तेजाब दिला दिया। जो लड़कियां बेचारी नहीं निकल पाई, जो
हम्म।
उनके बच्चों की भी शादी थी, उनकी भी इज्जत लूटी है सब।
फंस गई, जो जो नहीं निकल पाई उन लोग के साथ तो बुरा करा है उन लोग ने, जो फंस गई।
तो वो लोग अभी कहाँ हैं?
अभी वो सब बेचारी कहाँ कहाँ बैठी होंगी क्या पता।
क्या पता सब भागे भागे फिर रहे हैं सब,
जैसे हम लोग आज बैठे,
लेकिन आपने कैसे सुना कि ऐसा हुआ?
जैसे आज हम लोग हैं।
सब उनके भाई मिले हैं, दोस्त मिले, सारे एक मोहल्ले के तो थे हम लोग, कोई अलग ना थोड़ी है, एक दो गली के पीछे
हाँ सब बता रहे हैं, दूसरे सब बता रहे हैं, एक मोहल्ले के तो थे, अलग नहीं थे।
तो कि, किसने किसने जो लोग हमला करने आए थे उन्होंने इज्जत लूटी?
त्योहारों में आना जाना है। हाँ अब हाँ उन्होंने बहुत बुरा तेजाबों से मुंह भी जलाया।
सबने करी, बहुत बुरा हाल वहाँ पे करा
एक तो आईसीयू में एडमिट है, वो तो मेरे घर के बराबर ही में थी।
लड़की। उसके बाप कहने लगे हम अपनी लड़की को नहीं देख सकते अपने आंखों के सामने, तो भी उसके मुंह पे तेजाब डाल दिया, उनके बाप के अंधा कर दिया, यही मस्जिद के पास में।
एक तो आईसीयू में उन्हें अंधा कर दिया कि तुम नहीं देखोगे तो चलो तुम अंधे हो जाओ, फिर कुछ नहीं दिखेगा। फिर लड़की को भी बेइज्जता करके उसको भी तेजाब डाल दिया, उसकी गर्दन अंदर सब जली, आईसीयू में एडमिट है वो।
कहाँ पर?
आईसीयू में गुरु तेग बहादुर में है जाने वो लड़की, आईसीयू में एडमिट है वो।
अभी देखो शिव विहार के लिए जो अपने भैयों को बचाने के लिए गई तो अंदर ही मतलब इतने भैयों को बचाने के लिए गई, वो अपनी इज्जत भी गंवा बैठी। और इज्जत उसकी इतनी मतलब एक लड़का दो लड़के जितने भी देखे जाएं इज्जत लूटी, फिर उसके ऊपर तेजाब डाल दिया, फिर ऊपर से है ना उसके ऊपर सिलेंडर डाल दिया घर में। शिव विहार पे देखो हमारे बहन के जस्ट बराबर में मकान था, बताओ कोई शिव विहार में
शिवविहार में?
अब ये देखो हमारे यहाँ पे यहाँ पे रहते हैं, सरदार रहते हैं।
नालों में नालों में लाश डाली, मिट्टी डाली, नालों में आग जला के।
अगर मतलब मानने की बात है, अगर हमारे हिंदू मतलब हमारे मुसलमानों के घर इतने मुसलमानों के बीच में दो घर मुसलमानों के होते तो तुरंत जला दिए जाते, लेकिन हमारे यहाँ पे सेफ हैं, हमारे बीच में रहते हैं वो सब, हम सब साथ में खाते मिलते हैं।
और हमारे गली में चार घर हिंदू के हैं, हमने कुछ भी नहीं कहा उनको।
मंदिर देखो जी
हमारा मंदिर नहीं, लोगों ने कहा कि मंदिर में आग लगाओ, फिर भी हमारे लोगों ने
अच्छा, एक चीज मैं आपसे जानना चाह रही थी, जैसे जो महिलाएं बैठी हुई थी, जब पुलिस उठाने आई उस समय भी बहुत बदतमीजी पुलिस ने की महिलाओं के साथ।
जी पुलिस नहीं करी, जो भी करी है जी पुलिस नहीं करी है।
मस्जिदों में हमारी पुलिस ने आग लगाई है, मस्जिदों में हमारे बच्चों को पुलिस ने मारा है। जो हमारे मस्जिद के इमाम थे उनको बहुत ज़्यादा से मारा, उनकी डेथ हो गई है बहुत ज़्यादा। मुअज्जिम को इतनी आग लगाई, दो दो बार आग लगाई मस्जिदों में।
इमाम मतलब गुम है, यहाँ पे पंडित रहते हैं, पंडित की फैमिली यहाँ पे रहती है पाँच पाँच नंबर में, उसकी पंडित की पूरी फैमिली यहाँ पे रहती है।
और हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, उनको मारा, सब कुछ करा है, मारा।
अगर आज तक कोई नुकसान नहीं, इतना मतलब इतना सारा भारी वो है हमारा मुस्तफ़ाबाद, सब मुसलमानों का है, हमने इन्हें नुकसान बिल्कुल नहीं पहुँचाया, हम साथ में रहते हैं।
हम आग भी लगा सकते थे मंदिर में भी आग लगा सकते थे, घर पे भी। सिर्फ चार घर है हमारे यहाँ हिंदुओं के, बाकी बाकी सब मोमडन है।
ये और दुकान है, इनकी दुकानें, उनकी दुकानों से आज भी सब्जी ले रहे हैं हम
और ये जो आप बता रहे हैं शिव विहार वाला, जिसमें वो लड़की यहाँ की रहने वाली थी?
जी। लड़की यहाँ से बिहार की रहने वाली है, तो वहीं पे छिहाड़ छिहाड़ घर के पास में ही बिल्कुल जस्ट में शमशान घाट जो है उसके बराबर में जो अपने भैया को बचाने गई अंदर, तो उसकी मतलब इज्जत लूटी गई और लूटने के बाद में फिर तेजाब डाला गया उस पर और फिर सिलेंडर डाल दिया उसमें।
नहीं, सिर्फ बिहार की रहने वाली थी। शमशान घाट है ना, शमशान घाट के पास बराबर में तेजाब डाला, फिर आग लगा दी उसमें और गाड़ियाँ जला दी।
बताओ देखो अभी ये बता दो तुम इतने उसमें हिंदू का घर कौन सा जला है, कौन सी हिंदू की लड़की की इज्जत लूटी गई है? ऐसा नहीं करते हम, हमारी ऐसी सोच है ही नहीं मुसलमानों की।
मस्जिदों में झंडे लगा रहे हैं अपने जय श्री राम के, और जो हमारे माइक लगे हुए थे वो भी सब तोड़ दिए, कलाम पाकों में आग लगा दी और बुरी बुरी गाली दे रहे हैं मस्जिदों को, मोमडनों को पूरी पूरी गाली दे रहे हैं। और दहाड़ू हैं ये, फलाना है ये, मुल्ली है, सुल्ली, सब मतलब बहुत बुरी बुरी तरह से बोला है इन्होंने। तो हमने हमारे घर
अच्छा, यहाँ पे जब उठाने के लिए पुलिस आई थी तब आप लोग धरने पर थे क्या?
नहीं, बहुत काफ़ी औरतें थी वहाँ पे।
काफी औरतें थी, क्योंकि मगरिब की नमाज भी पढ़ रहे
जी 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 जी
मगरिब की नमाज के बाद जैसे मगरिब की नमाज पढ़ रहे थे तो पुलिस वाला आए, पुलिस वाले ने नमाजियों को मारा डंडों से, बच्चों को मारे
आग लगा दी वहाँ पिंडाल में जी।
क्या औरतों को भी मारा?
जी, औरतों के खूनम खून है, बहुत औरतों को मारा है।
मैं बता रही हूँ ना कि पुलिया की तरफ है वो एक दो औरतें, मगर वो जो एक औरत यहाँ पे बेचारी रोती हुई आई थी और बहुत बुरा हाल था उसके, यहाँ पे निशान भी है, क्या नाम है, लाठी चा-, चार्ज भी करा गया।
कहाँ जा रहे हो? पीछे।
और मैं-, हमने पूछा भी, वो बेहोश भी हो गई थी, पानी पिलाया उसको, तो हमने पूछा क्या हुआ क्या हुआ, कहने लगी मुझे बचाओ, और पुलिस वालों ने मारा।
उल्टी सीधी गिरती पड़ती वहाँ से भागी हैं।
उसने ये कहा।
क्या तो ये चांद बाग, भजनपुरा, जमुना विहार और ये मुस्तफाबाद, ये सब खाली करो ना तो हम आग लगा देंगे यहाँ। बताओ तुम कितना जुल्म हुआ, हमने क्या इतना बुरा करा है बताओ तुम। हमारा देश नहीं है क्या ये? क्या हमारे माँ बाप नहीं समा इसमें? सारी इस मट्टी के अंदर हमारी पूरी पीढ़ी की पीढ़ी चली गई।
दिल्ली की जो तमाम उदाहरण हैं, दिल्ली से जो तमाम धीमे धीमे छोटे छोटे स्तर पर बातें उठकर आ रही हैं, इन्हें लोगों तक पहुंचाना बहुत ज़रूरी है ताकि उन तक एक इंसाफ पहुंच सके। अभी इंसाफ पहुंचाने की जो पूरी की पूरी कवायद है वो बहुत कमज़ोर है और सारा का सारा डिस्कोर्स मर्दवादी डिस्कोर्स में बदल गया है। हमला भी ये इसलिए बोला गया क्योंकि हमला करने वालों के लिए औरतों का सड़क पर उतरकर अपने देश के लिए, अपने वतन के लिए बात करना भारी पड़ रहा था। उनके लिए औरतों का आज़ादी मांगना बहुत भारी पड़ रहा था। ये जो आज़ादी के खिलाफ नफरत की एक जंग छेड़ी गई थी दिल्ली में, उससे कितनी औरतें, कितनी जिंदगियां बर्बाद हुई हैं, कितने गहरे जख्म लगे हैं, इसके बारे में तफ्तीश अभी होनी बाकी है।